हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। 20 August 2023 और the Hindu newspaper analysis में आपका स्वागत है। आज के जितने भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ और एडिटोरियल होंगे वो इस वीडियो के थ्रू डिस्कस करेंगे। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट पेज के साथ और फर्स्ट पेज पे केवल एक ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ डिस्कस करी गई है, वो है डिजिटल इकोनॉमी को लेकर। भारत के प्राइम मिनिस्टर ये चाहते हैं कि देश के अंदर एक सिक्योर डिजिटल इकोनॉमी जो उसको प्रमोट किया जाए, उसको लेकर डिस्कस किया गया। और जी ट्वेंटी की जो एक तरीके से डिजिटल इकोनॉमी की जो समिट हुई या डिजिटल इकोनॉमी और मिनिस्ट्रीज मिनिस्टर्स की जो मीटिंग हुई उसको लेकर डिस्कस किया गया कि हमें जो गोल है उसको अचीव करने के लिए कंसेंसस या एक तरीके से सहमति बनाने पर काम करना होगा। और इसमें भारत के जो डिजिटल इंडिया है जिसके थ्रू फाइनेंशियल इंक्लूसिविटी भी ऐड करी गई, इसके बारे में डिस्कस किया गया। जब हम डिजिटल इंडिया के बारे में बात करते हैं तो नौ इसके इम्पोर्टेंट पैरा एक तरीके से पैरामीटर्स हैं। और फाइनेंशियल इंक्लूसिविटी की जब हम बात करते हैं तो प्राइम मिनिस्टर जनधन योजना काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर आपको नज़र आएगी। सबसे पहले बात करते हैं कि देश के अंदर डिजिटल इंडिया कैंपेन जो है 2015 में लॉन्च किया गया था, जिसका मेन मोटो था कि नेशनल फाइनेंशियल इंक्लूसिविटी को प्रमोट किया जाए। इसके अलावा यहाँ पर वर्चुअली वो एक तरीके से संबोधित कर रहे थे, एक तरीके से डिस्कस कर रहे थे चीज़ों को लेकर। जी ट्वेंटी मिनिस्टर्स की जो मीटिंग हो रही थी बेंगलुरु के अंदर डिजिटल इकोनॉमी को लेकर, राइट। इसके अलावा इंडिया की डाइवर्सिटी के बारे में डिस्कस किया कि किस तरीके से एक रिसोर्स का काम करती है, टेस्टिंग एंड सॉल्यूशन में सपोर्ट करने में, खासकर न्यू डिजिटल प्रोडक्ट्स के कॉन्टेक्स्ट में पूरी दुनिया के लिए। G twenty high level principle की अगर हम बात करते हैं तो उसमें एक सिक्योर, ट्रस्टेड और रेजिलेंट डिजिटल इकोनॉमी पर फोकस किया जाएगा। डिजिटल इकोनॉमी जो है ग्लोबली स्प्रेड करती है और डेफिनेटली जब डिजिटल इकोनॉमी की बात होती है तो बहुत सारे सिक्योरिटी थ्रेट्स के बारे में, चैलेंजेस के बारे में भी डिस्कस होता है। जी ट्वेंटी एक यूनिक अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करता है जो इंक्लूसिव प्रॉस्पेरिटी और ग्लोबल डिजिटल फ्यूचर की फाउंडेशन का काम करता है। इसके अलावा ये बताया गया कि डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर की अगर हम बात करते हैं तो इसमें फार्मर से लेकर स्मॉल बिजनेसेस इन सबको इंक्लूड किया जाएगा और एक ऐसा फ्रेमवर्क क्रिएट करना जो सेफ हो, रिस्पॉन्सिबल यूज़ होना चाहिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, और इंडिया का डिजिटल इकोनॉमी के थ्रू एक, एक इम्पोर्टेंट ये जो है वो रोल प्ले करेगा। इसके अलावा इंक्लूसिव और ट्रांसपेरेंट यानी सबको शामिल करते हुए, एक ट्रांसपेरेंट का मतलब होता है सब चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। और इसके अलावा जैसे एग्जांपल दिया गया कि आधार डिजिटल आइडेंटिटी जो है वो देश के 1.3 बिलियन इंडियन सिटीजन को कवर करती है, यानी एक हमने इस तरह का एग्जाम्पल पहले भी सेट किया और आने वाले टाइम में भी हम इसको सेट कर सकते हैं। आप लोगों के लिए पहला क्वेश्चन है, जब हम बात करें डिजिटल इकोनॉमी के बारे में या डिजिटल इंडिया के बारे में, सबसे पहले आपको याद होगा थोड़े दिन पहले मैंने डिजिटल इंडिया के जो नौ पैरामीटर है उनके बारे में डिस्कस किया गया था। तो वो नौ पैरामीटर या नौ पॉइंट कौन कौन से है जब डिजिटल इंडिया कैंपेन लॉन्च किया गया था, उसके बारे में सिर्फ पॉइंट्स में जो है वो कमेंट करना। इसके बाद पेज नंबर थ्री पे अगर हम बात करते हैं तो रिसेंट टाइम में आपने देखा होगा कि पिछले दो तीन सालों में UPSC प्रीलिम्स में एक टॉपिक बड़ा हाईलाइटेड वो है एंशिएंट हिस्ट्री से क्वेश्चन पूछे जाना, और उसी कॉन्टेक्स्ट में एक जगह काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है, वो है केरला की एक साइट जहाँ पर वास्ट मेगालिथिक साइट के एग्जाम्पल देखे गए हैं। और इसमें रॉक कट ब्यूरियल चैम्बर के अंदर अगर हम बात करते हैं तो हेड टाइप का एक डिज़ाइन यहाँ पर नज़र आ रहा है। Large number of megalithic head stone जो है वो पाए गए हैं। और यहाँ पर ये जो जगह है ये है नागा परम्बा करके, जो कि कहीं ना कहीं मालपुरम डिस्ट्रिक्ट में पड़ेगी केरला में। इसके अलावा इनको जो लोकल लेवल पर बोला जाता है वो है थोपिक थोपिक कल्लू करके। ये जो वर्ड यूज़ किया गया मलयालम वर्ड है और ये हेमी हेमिस्फेरिकल लेटराइट स्टोन से बनाए गए हैं। ब्यूरियल के टाइम पे जो एक तरीके से अनयूज़ किए जाते थे उनका लीड का काम करती थी, उसके बारे में डिस्कस किया गया है। इसके अलावा ये बताया गया कि डिटेल सर्विस की रिक्वायरमेंट है और अगर अगर हम बात करें कि इनके बारे में प्रॉपर स्टडी की जाए तो ये 2000 साल पहले का लाइफ और कल्चर क्या था लोगों का, उसके बारे में डिटेल जानकारी जो वो प्रोवाइड करता है। तो ये जो साइट है कि ये बेसिकली क्यों न्यूज़ में रहा, ये ज़रूर ध्यान रखना है, बहुत ही डायरेक्ट क्वेश्चन होगा। और अगर आप मेंस के बारे में बात करते हैं तो कई बार क्योंकि मेंस में हिस्ट्री ऑप्शनल भी है और हिस्ट्री ऑप्शनल में पचास नंबर की मैपिंग आती है, तो ये साइट उसके हिसाब से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकती है। आगे बढ़ेंगे। इसके बाद अगर हम बात करें पेज नंबर छः पे, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने 40 परसेंट की ड्यूटी इम्पोज कर दी है कि भाई आप प्याज जब एक्सपोर्ट करेंगे तो 40 परसेंट की ड्यूटी लगाई जाएगी। इसका रीज़न क्या है, क्यों ऐसा किया जा रहा है? बेसिकली पिछले कुछ दिनों से अगर आप पिछले एक दो महीनों की बात करें तो वेजिटेबल के प्राइस बहुत तेज़ी से बढ़े हैं और उसी कॉन्टेक्स्ट में हम देख रहे हैं कि टोमेटो के प्राइसेस अभी बहुत रिलैक्स नहीं हुए हैं, राइट। इसके अलावा ये डर भी है कि क्या कहीं प्याज के प्राइस भी इतने ही ना बढ़ जाए तो इससे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम खड़ी हो जाएगी। तो इस कॉन्टेक्स्ट को इसको काउंटर करने के लिए बेसिकली सेंट्रल गवर्नमेंट ने प्लान किया कि एक्सपोर्ट कम से कम हो, देश के अंदर कंजप्शन को बढ़ाया जाए ताकि प्राइस स्टेबिलिटी जो है वो बनी रहे। तो इस कॉन्टेक्स्ट में डिसीजन लिया कि जब ये चीज़ें होती है तो डेफिनेटली पॉलिटिकल क्रिटिसिज्म भी होता है, लेकिन पॉलिटिकल क्रिटिसिज्म अपनी जगह दो इंपॉर्टेंट फैक्टर मैंने डिस्कस किए थे। पहला, देश के नॉर्थर्न पार्ट में अनएक्सपेक्टेड फ्लड आई और दूसरा, देश के सदर्न पार्ट में एज पर रिक्वायरमेंट उससे भी कम बारिश हुई, जिसकी वजह से प्रोडक्टिविटी काफ़ी कम हुई है या कहीं ना कहीं फसल डिस्ट्रॉय हुई, जिसका एग्जाम्पल है कि आने हम देख रहे हैं कि वेजिटेबल्स के प्राइसेस जो काफ़ी ज़्यादा हाई है। और इसी कॉन्टेक्स्ट में खासकर टोमेटो के प्राइसेस भी जो इंक्रीज़ हुए हैं, क्योंकि आ, कई बार क्या होता है कि नॉर्थ इंडिया से, जैसे हिमाचल प्रदेश से जो टमाटो आता है, वहाँ पर एक तो इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी डैमेज हुआ है बाढ़ आने से, क्लाउड बर्स्ट होने से। इसके अलावा वहाँ पर क्रॉप बहुत ज़्यादा डैमेज हुई, जिसकी वजह से मार्केट के अंदर वो टमाटर जो अवेलेबल नहीं हुआ, जिसका इम्पैक्ट जो है वो देखने को मिल रहा है प्राइस राइज के अंदर, या इन्फ्लेशन अच्छे खासी हाई है। और RBI ने जो टारगेट रखा था कि हम दो से छः के बीच में या टॉलरेंस लिमिट के अंदर रखेंगे, वो शायद इस बार पॉसिबल नहीं हो, जिस तरीके से वेजिटेबल के प्राइसेस जो वो इंक्रीज हुए हैं। इसके बाद अगर हम बात करें एक इम्पोर्टेंट और आज के the Hindu का अगर हम कंक्लूजन निकालेंगे तो सबसे इम्पोर्टेंट ये न्यूज़ होगी, क्योंकि इसके टाइमिंग बहुत इंटरेस्टिंग है। इंडिया और चाइना के बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट है, इसमें उसको लेकर कोई कन्फ्यूजन नहीं है। और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल या ईस्टर्न लद्दाख वाले रीजन में जो इश्यूज़ है वो अभी भी बने हुए हैं। आ, ये इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि दो इंपॉर्टेंट समिट होने वाली है। पहला ब्रिक्स की समिट होगी जोहान्सबर्ग साउथ अफ्रीका में, और सेकंड जो है वो जी ट्वेंटी की समिट होने वाली इंडिया में। तो इस कॉन्टेक्स्ट में फ़िलहाल कोई ब्रेक थ्रू नज़र नहीं आता। इंडिया और चाइना के बीच में जो इम्पाजिज है या एक तरीके से प्रॉब्लम है वो अभी भी कंटिन्यू है, और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर अभी भी डायलॉग्स की रिक्वायरमेंट है, कोई ब्रेक थ्रू जो है वो नज़र नहीं आता। जी ट्वेंटी में केवल तीन वीक बचे हैं, यानी नौ और दस सितंबर को जी ट्वेंटी की समिट होगी। दो ऐसे इश्यू है, एक देपसांग प्लेन और एक डेमचोक है जो ईस्टर्न लद्दाख में 2020 से जो स्टैंड ऑफ हुआ था, या इंडिया और चाइना के बीच में जो बॉर्डर डिस्प्यूट हुआ था, उसका इम्पैक्ट अभी भी जो है वो देखने को मिल रहा है। इसके अलावा दो मेजर जनरल लेवल की बातचीत हुई है, nineteen round of corps commander level की मीटिंग हो चुकी है, लेकिन अभी भी कोई प्रॉपरली आउटकम जो है वो नहीं देखने को मिला। कॉर्प्स कमांडर लेवल की टॉक्स के अंदर ये बताया गया कि ऑफिशियल सोर्स ये कंफर्म करते हैं कि अभी भी कुछ न कुछ कुछ ब्रेक थ्रू तो हुआ, लेकिन अभी भी अगर हम बात करें ग्राउंड में या चीज़ें बिल्कुल सॉर्ट आउट हो गई है, उस तरह की चीज़ें जो है वो नज़र नहीं आती। इसके अलावा रिस्पेक्टिव मेजर जनरल जो इस एरिया के अंदर है, चाहे वो चाइनीज़ साइड से हो या इंडियन साइड से हो, वो उन्होंने भी कहा कि बॉर्डर पर्सनल मीटिंग में या चुसोल और दौलत बेग ओल्दी वाले जो पॉइंट्स है उनको भी कहीं ना कहीं इसमें रेज़ किया गया। एक्सपेक्टेशन ये है कि प्रेसिडेंट शी जिनपिंग इंडिया के अंदर ट्रैवल करेंगे जी ट्वेंटी समिट में नाइन से दस सितंबर को, नाइन टू दस, नाइन एंड टेन सितंबर को। इससे पहले ब्रिक्स की समिट होगी जोहान्सबर्ग में, साउथ अफ्रीका में अगस्त 22 से लेकर 24 के बीच में। तो इस दौरान तो शायद पॉसिबिलिटी नहीं है कि कोई साइडलाइन में मीटिंग होगी। देपसांग प्लेन चाइनीज ट्रूप जो है वो कहीं ना कहीं इंडियन पेट्रोल को वहाँ पर ब्लॉक कर रखा उन्होंने। वाई जंक्शन से आगे जो है वो फोर्सेज जो है, जा नहीं सकती। इंडियन आर्मी जो है वो एक्सेस पॉइंट जो है ये पेट्रोलिंग पॉइंट 10, 11, 11 ए, 12, 13 इन जो पेट्रोलिंग पॉइंट है इनको भी कहीं ना कहीं एक्सेस जो है वो नहीं कर पा रही है। यानी अभी भी इंडिया और चाइना के बीच में जो इशू है वो कंप्लीट सॉर्ट आउट नहीं हुआ है। और ये टाइमिंग बहुत इंटरेस्टिंग है, मैं रिपीट कर रहा हूँ कि ब्रिक्स की समिट होगी और उसके जस्ट बाद जो सबसे इंपॉर्टेंट समिट होने वाली है जी ट्वेंटी समिट, हाई पॉसिबिलिटी कि चाइनीज़ प्रेसिडेंट उसके अंदर शामिल होंगे, इन पर्सन समिट होगी। तो पॉसिबिलिटी है कि उससे पहले चीज़ों को थोड़ा सॉर्ट आउट किया जाए। ये सॉर्ट आउट होगी नहीं होगी ये तो आ, आने वाला टाइम बताएगा, लेकिन ये इश्यू बहुत ज़्यादा हाई है। इसके बाद जी ट्वेंटी कंट्रीज़ ने ये स्ट्रेंथन किया कि हमें ग्लोबल हेल्थ आर्किटेक्चर को लेकर काम करना पड़ेगा और 25 पॉइंट का डॉक्यूमेंट जो है यूनिमसली अडॉप्ट किया गया है। कुछ ऐसे पॉइंट थे जो यूक्रेन वॉर को लेकर थे, उनके अलावा सारी चीज़ें स्मूथली एक्सेप्ट कर ली गई है, इसके बारे में बताया गया। जी ट्वेंटी के जो हेल्थ मिनिस्टर्स की समिट हुई थी वो गांधीनगर गुजरात में हो रही थी और इसमें एक डॉक्यूमेंट प्रेजेंट किया गया था जिसको अप्रूव कर दिया गया। इसमें अगर आप मेन मेन पॉइंट्स के बारे में बात करें, इसमें कई सारे चीज़ें डिस्कस करेगी कि हेल्थ जो है वो अडेप्टेबल होना चाहिए, अफोर्डेबल होना चाहिए, सस्टेनेबल, इंक्लूसिव और इक्विटेबल एक्सेस, यानी सब लोगों को हेल्थ की फैसिलिटी जो है मिलनी चाहिए। इसके अलावा इंडोनेशिया और इटालियन जी ट्वेंटी प्रेसिडेंसी के अंदर भी ये डिस्कस किया गया था। कोविड नाइन्टीन उसके कॉन्सिक्वेंसेज चाहे वो इंडिविजुअल पर हो, सोशल और इकोनॉमिक, वो डिस्कस करेंगे। इसके अलावा क्या इम्पोर्टेंट है सर्विलेंस और रिसर्च में, खासकर कोविड में, उसके बारे में डिस्कस किया गया। फाइनेंस हेल्थ टास्क फोर्स को जॉइंटली कहीं ना कहीं स्ट्रेंथन करने के बारे में डिस्कस किया गया। पेंडेमिक को लेकर किस तरह की प्रिपरेशन होनी चाहिए उसके बारे में भी डिस्कस किया गया। इसके अलावा मई 2024 में एक इम्पोर्टेंट मीटिंग होने वाली है, आ, उसके बारे में डिस्कस किया गया। और इन सब के अलावा अगेन यहाँ पर रिपीट किया गया कि कैसे हम लोग प्रिपेयर कर सकते हैं इस तरह की आ, जो पेंडेमिक है, और एक जेंडर इक्वलिटी होनी चाहिए हेल्थ सिस्टम में, उसके बारे में भी डिस्कस किया गया। यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे नेशन ने कमिटेड किया कि वो क्लाइमेट रेजिलेंट हेल्थ सिस्टम बनाएंगे, डेवलपमेंट करेंगे तब सस्टेनेबल होगा, low carbon low green house gas emission होगा हेल्थ सिस्टम के अंदर, और हेल्थ के सप्लाई चेन में high quality health care resources resilient वाले और low carbon sustainable health system को जो है वो फैसिलिटेट किया जाएगा इस तरह के कोलैबोरेशन के थ्रू, राइट। इसके अलावा डिजिटल हेल्थ को लेकर हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं डिजिटल हेल्थ क्या है, और इसी कॉन्टेक्स्ट में डब्ल्यू एच ओ ये चाहता है कि इक्विटेबल एक्सेस होना चाहिए कि जब हम डिजिटल हेल्थ को प्रमोट कर रहे हैं तो डिजिटल हेल्थ जो है वो कहीं ना कहीं आ, उसको प्रमोट भी करना, उसको कहीं ना कहीं एक्सेप्ट भी करना है हमें, या सभी लोगों को एक्सेस कर पाए ये भी इंश्योर करना है। इसके अलावा अगर आप वर्ल्ड अफेयर में दुनिया में इस टाइम पे क्या चल रहा है तो कुछ छोटी सी न्यूज़ आपको नज़र आएगी। फॉर एग्जांपल चाइना की जो टेंशन्स है वो नेबर, हर एक नेबर के साथ आपको नज़र आएगी। मैंने शायद थोड़े दिन पहले जब हम डिस्कस कर रहे थे बताते कि चाइना एक ऐसी कंट्री है जिसका हर एक नेबर कंट्री के साथ डिस्प्यूट है। इवन चाइना का बहुत अच्छा दोस्त था रशिया, वहाँ भी इनका एक डिस्प्यूट है। और साउथ चाइना सी में तो डेफिनेटली एक ओशन पर्सपेक्टिव से, और अगर आप बॉर्डर के पर्सपेक्टिव से बात करें तो इंडिया और चाइना का डिस्प्यूट है। तो साउथ चाइना सी में डिस्प्यूट क्या है कि ये क्लेम करते कि भाई ये पूरा का पूरा जो आइलैंड है ये हमारा है। पार्सल और स्पार्टली दो इंपॉर्टेंट आइलैंड है जिस पर क्लेम करती दूसरी जो साउथ ईस्ट एशियन कंट्री है। चाइना ये बोलता है कि एक आर्टिफिशियल लाइन बनाता है ये नाइन डैश लाइन करके, राइट। नाइन डैश लाइन एक आर्टिफिशियल सी लाइन होगी। अगर मान लेते पूरी दुनिया इसको मान लेती है तो इसका मतलब ये होगा कि ये चाइना के एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में आ जाएगा और यहाँ पर किसी भी तरह की एक्टिविटी से पहले परमिशन लेनी पड़ेगी चाइना की, यानी एक डायरेक्ट कंट्रोल आ जाएगा इस पूरे एरिया को लेकर। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में दुनिया की कोई भी कंट्री, खासकर यूएस नहीं चाहता, क्योंकि एक ट्रेड का इंपॉर्टेंट रूट है ये, और अगर यहाँ पर चाइना का कब्जा होता है तो डेफिनेटली ये स्ट्रेटेजिक पॉइंट से एक दुनिया का बहुत बड़ा नुकसान भी होगा। इसके बाद अगर हम साइंस वाले कॉलम में देखें तो एक ही इम्पोर्टेंट न्यूज़ है कि ग्लेशियर को लेकर क्या वार्निंग है और क्या हम रिट्रीट कर सकते हैं नोवेल इकोसिस्टम के पर्सपेक्टिव से। क्लाइमेट चेंज ने ह्यूमन एक्टिविटी हो या जो हाई एमिशन बढ़ा है उसने इम्पेक्ट किया कि ग्लेशियर जो है वो केवल अंटार्कटिका और ग्रीनलैंड से नहीं, पूरी दुनिया में जहाँ पर भी ग्लेशियर है वो इम्पेक्ट होंगे और इकोलॉजिकल और सोसाइटियल कास्केडिंग इम्पैक्ट या कॉन्सिक्वेंसेज जो है वो देखने को मिल रहे हैं। इसके अलावा ये एंटिसिपेट किया जा रहा है कि ये इम्पोर्टेंट चेंज और है। इकोलॉजिकल इम्पैक्ट के बारे में बात करते हैं तो हाई एमिशन सिनेरियो देखने को मिलता है कि 2075 तक जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन है वो ट्रिपल हो जाएगा। 2020 तक जो ग्लेशियर है वो इक्कीस सौ, अगर आप इस सेंचुरी के एंड तक बात करते हैं तो आधे से ज़्यादा समाप्त हो जाएंगे। बट ये चीज़ें रोकी जा सकती कैसे? आप नेट जीरो करें 2050 तक 22% कम इम्पैक्ट पड़ेगा। इम्पैक्ट को नहीं रिड्यूस किया जा सकता लेकिन उसको मिनिमाइज़ किया जा सकता है। इसके अलावा सारे ग्लेशियर अंटार्कटिका, ग्रीनलैंड के अलावा जो है वो अगर आपने कंट्रोल नहीं किया तो वो आ, कहीं ना कहीं मेल्ट हो जाएंगे, चाहे वो नेपाल में हो चाहे फिनलैंड के अंदर हो। और क्लाइमेट सिनेरियो में इकोलॉजिकल कंडीशंस का जो इम्पैक्ट पड़ेगा, चाहे वो टेरेसियल के अंदर हो, फ्रेश वाटर के अंदर हो या फिर मरीन हैबिटेट के अंदर हो, तो जो ड्रेस्टिक चेंज होंगे ये प्राइमरी प्रोडक्टिविटी को इम्पैक्ट करेगा, स्पीसीज़ को इम्पैक्ट करेगा और एंड ऑफ द इम्पैक्ट की अगर हम बात करें ये ह्यूमन सोसाइटी को भी नेगेटिवली इम्पैक्ट करने वाला है। तो ये सारी चीज़ों की बात करते हैं तो ये क्लाइमेट चेंज मिटिगेशन पर हमें काम करना पड़ेगा। इन सीटू प्रोटेक्शन यानी जहाँ पर नेचुरली प्रोटेक्ट किया जा सकता है उनको करें। एक्स सीटू का मतलब होता है एक स्पेसिफिक बना दिया जाए प्लेस, जैसे जू हो गया है ना, ये सारी चीज़ें। और इन सीटू जैसे नेशनल पार्क है, ये सारी चीज़ें। इसके अलावा एक अटैम्प्ट किया गया है कि आ, हम लोग इकोसिस्टम के अंदर जो शिफ्ट हो रहा है, जैसे ग्लोबल डीग्लेशिएशन को लेकर हमें उसको लेकर काम जो है वो करना पड़ेगा। तो ये एक बेसिक सा एनवायरनमेंट के पर्सपेक्टिव से डिस्कस किया गया। इसके बाद जो नेक्स्ट पेज आता है एफ ए क्यू, ब्रिक्स समिट में इंडिया के लिए क्यों इम्पोर्टेंट है। आ, मैंने बताया था कि ब्रिक्स समिट में इस बार तीन चार इंपॉर्टेंट एजेंडा है जो इंटरेस्टिंग है। पहला, रशिया के प्रेसिडेंट इसमें शामिल नहीं हो रहे हैं इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के ऑर्डर की वजह से कि उनको अफ्रीका को अरेस्ट करना पड़ेगा, ये कंपलसरी होगा अफ्रीका के लिए, तो वो सारी चीज़ों को बचने के लिए वो आ, शामिल नहीं हो रहे हैं। इसके अलावा बहुत सारी कंट्री इंटरेस्टेड है, यूएस हो, रशिया हो, चाइना हो, इंडिया हो, कि अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में जो मिनरल्स है उसको लेकर उन्हें एक्सप्लोरेशन का मौका मिले। थर्ड इम्पोर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर पॉसिबिलिटी है कि कुछ मेंबर्स को और ज़्यादा इंक्लूड इसमें किया जाए, तो ओवरऑल इसके इम्पैक्ट क्या होंगे उसको एनालिसिस किया जाएगा इसके सबमिट के बाद, यानी जो सबमिट होगी उसके बाद सारी चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाएगी। इसके अलावा ये वाला टॉपिक हमने ऑलरेडी पढ़ा है, जेंडर स्टीरियोटाइपिंग को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने जो हैंडबुक रिलीज़ करी थी, हमने न्यूज़ में भी पढ़ा, एडिटोरियल में भी पढ़ा, तो उसको फिर से रिपीट किया गया, तो रिपीटेड ये आर्टिकल है। एक न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा वायरल हुई और ये बेसिकली ऑस्ट्रेलियन की जो एजेंसी है उन्होंने वार्निंग किया कि जो सप्लीमेंट जिसके अंदर टर्मरिक प्रोडक्ट या इस तरह के यूज़ किए जाते हैं कि भाई ये सप्लीमेंट है, वो कहीं ना कहीं रिस्क क्रिएट कर सकते हैं लीवर इंजरी को लेकर। तो ये अपने आप में इंटरेस्टिंग सा टॉपिक देखने को मिला। इसके बाद म्यांमार की किलिंग मशीन टेटमेडो के बारे में बताया गया है। लगातार म्यांमार में मिलिट्री रूल है, जनता रूल जिसको बोलते हैं। और आ, यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो ये अभी वीकनेस के साइन शो कर रहे हैं कि मिलिट्री भी कहीं ना कहीं मोरल डाउन हो रहा है। और जिस तरीके से, क्योंकि आप दुनिया से आज के टाइम पे कट आउट नहीं हो सकते, तो ये चीज़ें मिलिट्री को भी पता है। और जिस जिसके क्योंकि इन्होंने डेमोक्रेटिक या इलेक्टेड गवर्नमेंट को टॉपल किया था, हटा दिया था और जनता रूल या मिलिट्री रूल इम्पोज किया था। म्यांमार के अंदर दो चीज़ें बहुत फेमस रही है। पहला, ये मिलिट्री इनकी कई बार जो है वो रूल कर चुकी है, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट इन्होंने ही रूल किया है। और सेकंड, ये एथनिक ग्रुप्स में बहुत ही सेलेक्टिव ग्रुप को सिटीजनशिप का राइट देते, जैसे रोहिंग्या मुस्लिम को इन्होंने सिटीजनशिप या नागरिकता का कोई भी राइट जो वो नहीं दिया। पाकिस्तान में ब्लास्फेमी को लेकर हमने पढ़ा कि किस तरीके से क्रिश्चियन कम्युनिटी पर अटैक किया गया, उसके बारे में जो है वो डिस्कस किया गया। इकोनॉमी में या बिजनेस सेक्शन में पर्टिकुलर कोई न्यूज़ नहीं है। आप लोगों से दो क्वेश्चन हैं। पहला, जब हम ब्रिक्स समिट के बारे में बात करते हैं तो ब्रिक्स समिट की अगर हम डिस्कस करते हैं, साउथ अफ्रीका के अंदर ही हो रही है, तो ब्रिक्स समिट में साउथ अफ्रीका कौन सी समिट में या कौन से ईयर में ऐड हुआ था, ये आपके लिए क्वेश्चन है। और एंड में क्वेश्चन ज्योग्राफिकल है, म्यांमार की अगर आप ज्योग्राफिकल के हिसाब से बताएं तो कौन-कौन सी कंट्री जो है म्यांमार से बाउंड्री शेयर करती है, और सेकंड इंडिया के कौन-कौन से स्टेट जो है म्यांमार के साथ बाउंड्री शेयर करते हैं, वो भी आप नीचे कमेंट करेंगे। Thank you, जय हिंद।